हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission computer teacher में। आज जैसा कि आपने थंबनेल देखा है कि हम DSSSB, PGT और टीजीटी COMPUTER SCIENCE से रिलेटेड जो सिलेबस है उसे अच्छे से डिस्कस करेंगे, उसको अच्छे से देखेंगे कि एक्चुअल में हमें क्या पढ़ना है, उस सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें दी हुई हैं और हमें तैयारी और अपनी स्ट्रॉन्ग कैसे करनी है। DSSSB ने जो अभी नोटिफिकेशन दिया हुआ है पीजीटी और टीजीटी की वैकेंसीज़ का, उसमें हमें पता है कि पीजीटी का उन्होंने डेट भी अनाउंस की है, 11 जून को पेपर होना था, बट होना है अभी तक वो कैंसिल नहीं हुआ है, तो आने वाले टाइम में वो होता है। और टीजीटी का, अ, जो है वो जून जुलाई तक भी बोल रहे थे, एंड ऑफ जून या फिर जुलाई के स्टार्टिंग में एग्ज़ाम लगभग निश्चित था कि होगा, बट अब कोविड पेंडेमिक का जो ये टाइम चल रहा है इसमें हो सकता है कि वो पोस्टपोन्ड हो जाए। तो उन बच्चों के लिए जो तैयारी के लिए नए हैं उनके लिए हो सकता है ये टाइम अच्छा हो, और उन लोगों के लिए भी अच्छा है जो बच्चे यूँ सोच रहे हैं कि चलो हमने प्रिपरेशन तो पूरी कर ली है, बट इतना अगर टाइम 2-3 महीने का और अगर ये एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो जाता है तो उसमें हमें हमारी तैयारी को छोड़ना नहीं है। सबसे मेन फोकस यही रखना है कि तैयारी को छोड़ना नहीं है, तैयारी को कंटिन्यू करना है और बिल्कुल भी इरिटेट नहीं होना है कि हम क्या कर रहे हैं, एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, कब होगा, पता नहीं पोस्टपोन्ड हो जाएगा या, या कुछ और होगा, कब तक लेगा DSSSB। तो इन सब चीज़ों को साइड में करके हमें अगर हमारी तैयारी अच्छी है तो उसे और अच्छी करनी है। और, और अच्छी हमें कैसे करनी है कि हमें दोबारा से रिवीजन करो, आप मैक्सिमम जितना हो सकते हैं प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करके देखो। DSSSB ने जो भी पेपर लिए हैं उनको, उनको भी आप सोल्व कर सकते हो। मतलब बहुत सारी स्ट्रेटेजी हो सकती है हमारी, और इन सबको ही हमें करना है, मोटिवेट रहना है, बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि, अ, टाइम जो है वो निकल रहा है, हमारा एग्ज़ाम हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो कब तक होगा। तो मेन फोकस हमें आज इसी चीज़ के ऊपर डिस्कस करना है कि जितनी तैयारी हमने कर ली वो ठीक है, और अब आगे की प्रिपरेशन भी हम और कैसे कर सकते हैं। तो मैक्सिमम मैंने जैसे देखा है कि काफ़ी, अ, जो DSSSB जो है उन्होंने क्या है कि ऑफिशियली अपना सिलेबस कहीं पे भी नहीं दे रखा। हमें ये पता है कि नोटिफिकेशन में हमने देखा कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा ये तो उन्होंने अच्छे से बता दिया, कि ठीक है, आपका टीजीटी जो है वो 200 मार्क्स का होगा और जिसमें सेक्शन ए और सेक्शन बी होगा। तो जो सेक्शन ए होता है उसमें क्या होगा कि आपके हंड्रेड नंबर आते हैं, ठीक है। हंड्रेड नंबर में से और सेक्शन बी में भी हंड्रेड होंगे, उसमें कंप्यूटर का कौन सा पोर्शन है, एक पोर्शन कंप्यूटर का है, एक बेसिक का है, वो सब हमें पता है। वो होता है हमारा exam pattern. Exam pattern notification में उन्होंने डिटेल में बता दिया कि ये ये होगा। बट COMPUTER SCIENCE के अंदर उन्होंने ये बता दिया कि आपका सौ नंबर का सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तो उन क्वेश्चन में COMPUTER SCIENCE में वो क्या चीज़ें कवर करेंगे, इस चीज़ को उन्होंने ऑफिशियली कहीं पे भी नहीं दिया। तो जैसे टीजीटी हुआ था 2017 के अंदर, 2017 का जो टीजीटी था और जो 2018 के अंदर टीजीटी पीजीटी का हुआ था, 2018 में पीजीटी का, मेल का पेपर अलग हुआ था, फीमेल का अलग हुआ था। उन दोनों पेपर का रेफरेंस अगर हम देखें, उनके क्वेश्चंस को अगर एनालाइज करें, तो ये पता चलता है कि जो उनका लेवल है ना, वो मैच होता है कि जैसे हम केवी के अंदर पीजीटी का पेपर देते हैं, केंद्रीय विद्यालय के अंदर, के अंदर भी देते हैं, जो नवोदय विद्यालय एनवीएस अपनी वैकेंसीज निकालता है पीजीटी टीजीटी की, और साथ में आर्मी पब्लिक स्कूल जो है वो भी अपने पीजीटी और टीजीटी की वैकेंसीज देता है हर साल। तो उनमें हमें सिमिलरिटीज़ क्या देखने को मिलती है कि लगभग DSSSB उसी लेवल के क्वेश्चन को, उन्हीं पॉइंट्स को, पॉइंट्स के ऊपर क्या कर रहा है, क्वेश्चन दे रहा है। और केवी और नवोदय के अंदर क्या है कि एपीएस के अंदर बहुत ही अच्छे से उन्होंने अपने नोटिफिकेशन के साथ में अपना सिलेबस भी डिस्कस कर रखा है। और केवी नवोदय का सिलेबस अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि केवी और नवोदय ने तो एक ही सिलेबस को बस अपना ऊपर नाम चेंज किया कि केवी पीजीटी का सिलेबस और नवोदय ने ये लिख दिया कि नवोदय का, दोनों का बिल्कुल सेम सिलेबस है। उसमें एक टॉपिक भी अगर अपने बोलें, एक टॉपिक या एक पॉइंट भी अलग नहीं है, बिल्कुल सेम सिलेबस को इन्होंने केवी और नवोदय ने दी है। जो ये जो सिलेबस आप देख रहे हो ये ही है वो, जैसे इसके ऊपर लिखा हुआ भी है कि K V S N V S upload paper, ठीक है, एन वी एस का जो ये पेपर है, तो इसमें तो इतना भी डिफरेंस नहीं है, ये दोनों केवी और नवोदय का सेम है। तो इस सिलेबस को रेफरेंस लेके ही DSSSB क्या करता है कि अपना पेपर बना रहा है। और आप मैक्सिमम अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखोगे ना तो आपको ये सेम ही सिलेबस लगेगा। तो इसी सिलेबस को हमें क्या है कि थोड़ा डिस्कस करते हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें यूँ लगता है कि COMPUTER SCIENCE में अगर क्वेश्चन आएगा तो वो कोई बुक परचेज़ कर लेते हैं, उस बुक में भी लगभग यही सिलेबस आपको दिखेगा।
और DSSSB की स्पेशली कोई COMPUTER SCIENCE से रिलेटेड कोई बुक भी नहीं आ रही है मार्केट में, तो बहुत ही कन्फ्यूज़न हो जाता है कि क्या पढ़ें COMPUTER SCIENCE में। हमने बीएससी में, बीटेक में, बीसीए के अंदर जो भी सारे सब्जेक्ट पढ़े हैं, हम हमारे सब्जेक्ट से रिलेटेड वो ही बुक्स पढ़ लें, एमसीक्यू कहाँ से डिस्कस करें, कैसे करें। इन सब डाउट को क्लियर करने के लिए ही मैं आपको ये वीडियो बना के दे रही हूँ, ताकि जो स्टूडेंट कन्फ्यूज़न में है तो वो एटलीस्ट अपना कन्फ्यूज़न को दूर कर सकें और अच्छे से प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं वो भी पता चल सके। तो ज़्यादा डिले नहीं करते हुए हम ये वीडियो को डिस्कस करते हैं कि एक्चुअल में नवोदय और केवीए के अंदर जो सिलेबस है वो क्या है, और आप मैक्सिमम यही मानो कि ये ही सिलेबस आपका DSSSB का रहने वाला है, ठीक है। और ये देखा जाता है कि जो स्टूडेंट हैं वो फॉर्म फिल कर देते हैं, बट काफ़ी सारे स्टूडेंट जॉब के अंदर हैं, वो इतना टाइम नहीं दे पाते कि दो तीन महीने हैं वो तैयारी कर, करते रहते हैं जैसा भी उनके पास टाइम होता है। या जो स्टूडेंट होते हैं जो कॉलेज गोइंग है, पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं या कुछ और अपने कोई भी और काम कर रहे हैं, तो उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो इतना सर्च नहीं कर पाते। तो उनके लिए जो है ये काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी वीडियो, वो एकदम अच्छे से देख सकते हैं कि उनको क्या पढ़ना है और क्या कैसे पढ़ना है। एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि हम कैसे पढ़ें, हमें एग्ज़ाम को कैसे क्लियर करना है, हमें कैसे पढ़ना है, ये ज़रूरी है, और क्या चीज़ कब पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, क्या पढ़ना है। तो अब हम बात करते हैं COMPUTER SCIENCE के सिलेबस की। ये जो सिलेबस आप देख रहे हो इसमें जैसे सबसे ऊपर पोर्शन आ रहा है कि computer system architecture. COMPUTER SCIENCE के सिलेबस में आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, computer architecture, operating system, DBMS, digital electronics, data structure, C plus plus, Java, ये सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन आते हैं और इन सब सब्जेक्ट को अलग-अलग इन्होंने सिलेबस में बता रखे हैं। यहाँ पे हम एक बार बात कर रहे हैं कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर की। तो सिलेबस हमारे पास सबके पास है डाउनलोड हुआ हुआ, हो सकता है कुछ स्टूडेंट के पास नहीं हो, उन्हें नहीं पता हो, बट मैक्सिमम स्टूडेंट के पास मैं सोचती हूँ कि ये सिलेबस होना चाहिए कि उनके पास होगा डाउनलोड हुआ हुआ। बट हमारा जो सबसे uh, बड़ी जो गलती हो जाती है ना, वो क्या होती है कि हम तैयारी करते रहते हैं, सिलेबस हमारे पास डाउनलोडेड ऑलरेडी है, ठीक है, हम एक ओवरव्यू भी देख लेते हैं कि हाँ इस सब्जेक्ट में ये सब आ रहा है, वो हम पढ़ लेते हैं। <clears throat> बट ज़रूरी क्या है, ज़रूरी ये भी है कि आप अगर छः महीने, चार महीने, एक एक साल, दो दो साल अपनी तैयारी को दे रहे हैं तो एटलीस्ट आपको अपना जो सिलेबस है ना उसको बार बार चेक करना चाहिए कि आपकी कमी और कहाँ पे रह गई, आपने सिलेबस को अच्छे से पढ़ा है या नहीं पढ़ा, और जो जो टॉपिक आपने पढ़े हैं क्या उतना पढ़ना इनफ है। आपने जैसे सिस्टम बसेस पढ़ी, सिस्टम बसेस अगर आपने पढ़ी हैं तो उसमें आपने सब टॉपिक क्लियर कर लिए जो इन्होंने दे रखे हैं, ये चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज सिलेबस से रिलेटेड भी हम यही देखेंगे कि हमें सिलेबस को सिर्फ देखना नहीं है, उसे हमें समझना भी है, क्योंकि सिलेबस में भी समझने की चीज़ है कि हमें सिलेबस को भी समझना है कि उसमें वो पूछना क्या चाह रहा है एग्जामिनर हमसे। और एट लास्ट हमें पढ़ाना है एक स्कूल के अंदर जो DSSSB board ले रहा है, इलेवन ट्वेल्थ हो गई, टेंथ हो गई, इन स्कूल के बच्चों को हमें पढ़ाना है। तो DSSSB ऐसा नहीं है कि जो है गेट के क्वेश्चन, गेट के लेवल के क्वेश्चन देगा आपको या फिर नेट के लेवल के क्वेश्चन देगा, वो नहीं, वो ऐसे क्वेश्चन नहीं देगा। आपको पेपर का पैटर्न पता होना चाहिए कि वो सिलेबस क्या दे रहे हैं और वो क्वेश्चन को किस तरह से पूछेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों के लिए आप, हम एक बार ये सिलेबस को देखते हैं, डिस्कस करते हैं कि हमें सिलेबस को भी कैसे पढ़ना चाहिए। अब कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर में इन्होंने जो है दो, तीन और चार, पाँच, पाँच पॉइंट दे रखे हैं, ठीक है। आपको दो ये दिख रहा होगा, सेकंड नंबर के अंदर भी तीन चार पॉइंट है। इन सब के लिए हमें कंप्यूटर आर्किटेक्चर के अंदर सबसे पहला पोर्शन जो आता है वो आता है कंप्यूटर सिस्टम्स का। ये है कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। कंप्यूटर सिस्टम में जो है फर्स्ट जो हमारा पोर्शन आ जाता है वो है सिस्टम बसेस। इस सेमीकोलन का मतलब क्या है कि इस सिस्टम बस के अंदर आपको पता है कि आपको सिस्टम बस को पढ़ना है, बट सिस्टम बस में आपको क्या-क्या चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, उसके सभी कंपोनेंट क्लियर होने चाहिए, उस कंप्यूटर के जो भी फंक्शन है वो भी क्लियर होने चाहिए, उसमें इंटरकनेक्शन स्ट्रक्चर क्या-क्या है, बस इंटरकनेक्शन स्ट्रक्चर क्या है और पीसीआई क्या है। ये आपको सिस्टम बस टॉपिक के अंदर पूरा अच्छे से पता होना चाहिए। सेकंड आपका आता है इंटरनल मेमोरी, ठीक है। इंटरनल मेमोरी जो है वो टॉपिक, इसमें ये क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें पढ़नी है। इंटरनल मेमोरी में हमें कंप्यूटर जो मेमोरी है उसका एक ओवरव्यू पता होना चाहिए कि इसमें सिस्टम के अंदर पूरी मेमोरी है उसका एक ओवरव्यू क्या है, और सेमीकंडक्टर मेन मेमोरी क्या होती है, कैशे मेमोरी क्या है, इनकी वर्किंग क्या है, वो चीज़ें एकदम क्लियर होनी चाहिए। एडवांस डी रैम का स्ट्रक्चर क्या होता है वो भी हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट इसमें थर्ड नंबर का पोर्शन जो है वो क्या बता रहा है कि इनपुट और आउटपुट। अब देखो इनपुट आउटपुट इन्होंने ये नहीं बताया कि क्या इनपुट आउटपुट, मतलब सभी इनपुट आउटपुट, बट आपके लिए इन्होंने कुछ और जैसे पॉइंट्स दिए हैं कि एक्सटर्नल डिवाइसेस, जो भी बाहर से डिवाइसेस अटैच की गई है कंप्यूटर के अंदर, वो सब आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और आईओ मॉड्यूल्स पता होने चाहिए।
प्रोग्राम्ड आईओ का आपको नॉलेज होना चाहिए, इंटरप्ट ड्रिवन आईओ और DMA, direct memory access, IO channel सब पता होने चाहिए, <clears throat> प्रोड्यूसर्स आपको पता होने चाहिए और एक्सटर्नल इंटरफेस आपको पता होना चाहिए। फिर आता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम का आपको एक ओवरव्यू होना चाहिए कि ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर आर्किटेक्चर में कैसे काम करता है, ठीक है। इसके बाद हम सेकंड पॉइंट पे चलते हैं, central processing unit. Central processing unit क्या होती है, जिसको हम सीपीयू भी बोलते हैं। सीपीयू के अंदर क्या-क्या चीज़ें आ जाएंगी, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। फर्स्ट नंबर का जो एक टॉपिक है वो है कंप्यूटर अर्थमेटिक। इसमें ALU, arithmetic logical unit, second integer arithmetic, third floating, uh, point representation and floating point arithmetic, ठीक है। सेकंड नंबर पॉइंट पे आ जाते हैं instruction sets, characteristics and function instruction set के, मशीन इंस्ट्रक्शन, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगी, टाइप ऑफ ऑपरेंड्स क्या होंगे, टाइप्स ऑफ ऑपरेशन क्या होंगे, एड्रेसिंग मोड्स, फॉर्मेट क्या है, रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन और instruction cycle, instruction pipelining. Then assembly language. Assembly language computer architecture में मशीन के ऊपर असेंबली लैंग्वेज क्या काम कर रही है, क्या यूज़ है इसका, वो सब इन हमें नॉलेज होनी चाहिए। कंप्यूटर की यूनिट नंबर फोर्थ पे आती है। कंप्यूटर की यूनिट क्या क्या हो सकती है, माइक्रो ऑपरेशन इसके वो पढ़ने पड़ेंगे, क्या क्या माइक्रो ऑपरेशन है, control of CPU, hard wired implementation, micro program controller, basic concept इसके कंट्रोल यूनिट के, micro instructions, sequencing and last point is micro instruction execution. ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कंट्रोल यूनिट से रिलेटेड। देन हमारा फिफ्थ नंबर पॉइंट आ जाता है रिड्यूस्ड इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। इसका एक इंट्रोडक्शन चाहिए हमें, ठीक है। इसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं रिस्क, और इसी के साथ में रिलेटेड होता है सिस्क। ये दोनों हमें इसमें पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। ये दोनों इन इसी टॉपिक के अंदर आ जाएंगे। अब मैं आपसे ये बताना चाहूँगी कि ये हमारा कंप्यूटर आर्किटेक्चर का एक सिलेबस है जो हमने पढ़ा। ये पढ़ा तो आपने बहुत बार होगा ऐसे, ठीक है। इसमें हमें ध्यान क्या देना है कि जैसे मैं आपको एक एग्जांपल लेके ये बताती हूँ कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि टाइप ऑफ ऑपरेंड, ये इन्होंने छोटे-छोटे इतने सारे टॉपिक दे दिए। कई बच्चे तो वैसे भी कंफ्यूज हो जाएंगे कि पता नहीं ये सब है क्या, हो सकता है उन्होंने इसमें से काफ़ी सारे जो टॉपिक हैं वो पढ़े ही नहीं हैं, उनको ये भी नहीं पता कि वो पढ़ने कहाँ से हैं, क्योंकि एक बेसिक चीज़ें सब बुक्स में मिल जाती हैं। बट हाँ, ये छोटे छोटे जो टॉपिक हैं वो हमें अलग अलग तरीके से अरेंज करने पड़ते हैं, काफ़ी सारी बुक के रेफरेंस लेने पड़ते हैं, तो हमें पता चल जाता है। तो ऑपरेंड और टाइप ऑफ ऑपरेशन, तो हम इस चीज़ को लेके यूँ सोचते हैं कि इसमें पता नहीं क्या चीज़ें होंगी डिस्कस करने वाली, और ऐसे थोड़ा बहुत पढ़ के और हम ये सोचते हैं कि यार ये तो सिलेबस बहुत ही दे रखे हैं, हमें तो कोई रेफरेंस बुक ले लेनी चाहिए, हमें तो कोई एकदम अच्छे से जो नोट्स बने हुए हैं ना वो देख लेने चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इस सिलेबस में इन्होंने कितना अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया है कि इन्होंने ये भी बता दिया कि इंस्ट्रक्शन सेट में हम आपसे क्या पूछने वाले हैं। तो हमें ये चीज़ के लिए तो हमें एक प्रॉफिट है कि हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा। हो सकता है इंटरनल मेमोरी को हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और इंटरनल मेमोरी को पढ़ते पढ़ते हम उसको इतना डीपली पढ़ लें कि हम गेट लेवल के क्वेश्चन भी करने लग जाएं, तो वो एक मतलब कहते हैं ना स्मार्ट स्टडी नहीं होगी, क्योंकि हमें पढ़ना तो वही है जो हमारे DSSSB exam के अंदर आएगा। तो इन सब बातों को गौर करते हुए हमें इस सिलेबस को इस तरीके से थ्रू आउट करना है, पूरा पढ़ना है अच्छे से। अब आप इसको क्या चीज़ करके भी इसको आप कर सकते हो, पूरा कैसे करोगे आप इन सब चीज़ों को। जैसे जैसे हमने पॉइंट वाइज पॉइंट इनको पूरा डिस्कस किया है, उस तरीके से ही मैं चाहती हूँ कि आप इनको पर्टिकुलर अपने आप खुद नोट्स बनाओ और आप इनकी तैयारी करो। जैसे कंप्यूटर कंपोनेंट है, कंप्यूटर कंपोनेंट के आप क्या करो, पूरा डायग्राम देख लो क्या होता है, उसके फंक्शन क्या क्या होते हैं, वो कैसे कनेक्ट होते हैं, सारे कंपोनेंट जितने भी है कंप्यूटर के वो कैसे कनेक्ट होते हैं, क्या क्या हार्ड हार्ड मतलब हार्डवेयर चाहिए उसमें, क्या क्या सॉफ्टवेयर चाहिए होते हैं। ये सब चीज़ें आप जब ऐसे पढ़ने शुरू करोगे पॉइंट वाइज पॉइंट, तो हो सकता है कि यहाँ पे ये जितने भी छोटे छोटे टॉपिक दे रखे हैं, जैसे एक नंबर ये, दो नंबर ये, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ऐसे मैक्सिमम हो सकता है कि इसमें आपको टोटल नंबर ऑफ मिला के कि टू फिफ्टी टॉपिक मिल जाएं। बट जब आप इन टू फिफ्टी टॉपिक को कवर कर लोगे ना, उस टाइम पे आपका ये जो सिलेबस देखने का नज़रिया है ना वो चेंज हो जाएगा। एक कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ मैंने पूरा सिलेबस को पूरा कर लिया, अब मुझे सिर्फ क्या करना है, अब मुझे सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, मुझे लास्ट ईयर के क्वेश्चन देखने हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आप ऐसे इस तरीके से आप अपनी तैयारी को देखो, आप ऐसे सिलेबस को पढ़ना शुरू करो। अब जैसे इसके बाद अगला जो हमारा टॉपिक आता है वो आता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो एकदम अच्छे से डिस्क्राइब वे में इस पूरे के पूरे सिलेबस में ये बता रखा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का इंट्रोडक्शन क्या है, ठीक है, और ऑपरेटिंग सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या चीज़ें हम आपसे पूछने वाले हैं, डिवाइस का मैनेजमेंट कैसे कैसे होता है, प्रोसेस की मैनेजमेंट क्या क्या है, उसमें क्या क्या चीज़ें पूछेंगे हम आपसे, प्रोसेस एब्स्ट्रैक्शन पूछेंगे, रिसोर्सेज एब्स्ट्रैक्शन पूछेंगे, प्रोसेस की हायरार्की पूछेंगे। तो इस तरीके से ये सिलेबस आप पढ़ो।
आपको हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट मिलेगा। सिंक्रोनाइजेशन अलग दे रखा है, जैसे ये रहा डेडलॉक हमें पढ़नी है। डेडलॉक भी यूँ कि चलो डेडलॉक आपको पढ़ना है, बट आपको डेडलॉक के अंदर वो चीज़ें कवर नहीं करनी जो गेट में पूछ रहे हैं, जो नेट के एग्ज़ाम में पूछ रहे हैं। आपको कोई रिसर्च नहीं करनी है, आपको पीएचडी नहीं करनी है, कुछ भी ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको सिर्फ एक ऐसे लेवल का पढ़ना है जो आप टीजीटी के अंदर, पीजीटी के अंदर उनके क्वेश्चन को आप हल कर सको, जो DSSSB board decide करेगा। क्योंकि एक्सेस पढ़ना ठीक है, आप, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हो गए जो जिनका बीटेक भी अच्छा है, एमटेक भी बहुत ही अच्छा रहा है, अच्छे कॉलेज से पढ़ा है, तो उनके लिए हो सकता है कि वो पीएचडी परसुइंग भी हैं, तो वो लोग पढ़ सकते हैं, उनके लिए वो आगे काम में भी आएंगे। अगर आपका खुद का भी इंटरेस्ट है तो आप भी आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। बट हमारा मेन फोकस अभी जो है वो टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम का होना चाहिए और हमें सिलेबस को पूरा कवर करना चाहिए। यहाँ पे हम बात करें तो नेक्स्ट वाला टॉपिक आता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। ये पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगी। इसमें आपने देखा कि हमने एकदम अच्छे से अगर एक टॉपिक को भी पढ़ा है ना, जैसे हमने पढ़ा है अभी कंप्यूटर आर्किटेक्चर, तो हमें 20 मिनट लगे हैं, है ना। और ये ही एक्चुअल चीज़ है कि आपको एटलीस्ट आप जो पेपर देने जा रहे हो आप उसके सिलेबस को कम से कम अपने उस छः महीने की तैयारी में एक दिन तो दो, आप उसको एकदम अच्छे से पढ़ो। इस जो तरीके से आप इसको रिवाइज़ भी कर सकते हो, आप इन टॉपिक को बार बार रीड आउट कर सकते हो। ये चीज़ें आपको हेल्प करती है आपके एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए, और ज़्यादा तैयारी करने के लिए और अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। तो मैं चाहती हूँ कि ये सिलेबस आप एक बार अच्छे से रीड आउट करो, पूरा सिलेबस डिस्कस करना। देखो मैं आपको बताती हूँ, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, देन हम प्रोग्रामिंग फंडामेंटल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, फिर विजुअल बेसिक आ जाती है, जैसे ये यहाँ पे विजुअल बेसिक बता रहे हैं कि प्रोग्रामिंग टूल्स हैं, इसमें इन्होंने पूरा विजुअल बेसिक को डिस्क्राइब कर दिया। देन इसमें आगे वीबी चल रहा है, ठीक है, और यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर शुरू हो जाता है। डेटा स्ट्रक्चर में वो क्या क्या पूछेंगे, डेटा स्ट्रक्चर में ये उन्होंने बता रखे हैं। आप इसको अच्छे से एक एक टॉपिक को पढ़ें, बिल्कुल भी हमें ये नहीं सोचना कि नहीं हमारी तैयारी बहुत अच्छी है, और जिनकी तैयारी नहीं है उन्हें डरना नहीं है कि ये इतना सारा क्या चीज़ें दे रखी है, ठीक है। आप इसे अच्छे से रीड आउट करो। और अगर आप आपके पास पीडीएफ नहीं है, जैसे ये डीबीएमएस हो गया ना, यहाँ पे ये लगभग चलता है, जैसे अब ये इसमें इन्होंने इतना बड़ा पता है उसको क्यों डिस्क्राइब कर रखा है कि एसक्यूएल है, ठीक है, इसके ऑपरेटर हैं, एसक्यूएल है, तो एसक्यूएल के अंदर इसके जो फंक्शन है ना उसमें देखो इन्होंने सारे फंक्शन भी इसके अंदर लिख दिए कि init cap upper, function lower, in S T R, concat, length. तो ये इन्होंने इतना अच्छे से डिस्क्राइब किया है ना, इसलिए इनके इतने पेज लगे हैं। बाकी अगर आप इस सिलेबस को पूरा एक बार पढ़ लोगे ना अच्छे से कोशिश करके, तो आपको ये लगेगा कि यार ये तो सिलेबस बहुत ही छोटा है, इतना कोई बड़ा सिलेबस नहीं है। बस हाँ, हमारा जो पढ़ने का तरीका है हमें उसमें थोड़ा सा स्मार्ट स्टडी करना पड़ेगा कि हमें इनको पढ़ना ज़रूर पड़ेगा।
ये बिज़नेस कंप्यूटिंग आ गया। फिर यहाँ पे इन्होंने डेटा डिक्शनरी, इसके, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। तो ऐसे जो है हम डिस्कस करते रहेंगे। एच टी एम एल के क्वेश्चन हैं, एच टी एम एल का पूरा सिलेबस इन्होंने दे रखा है। आज मैं आपसे ये चाहती हूँ कि आप इस पूरे सिलेबस को रीड आउट करें। अगर आपके पास सिलेबस है तो आप उसको निकालें, उस सिलेबस को पूरा पढ़ें। जिसके पास सिलेबस नहीं है उसे नीचे डिस्क्रिप्शन जो लिंक है वहाँ पे इसका लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। <clears throat> लेने के बाद ज़रूरी नहीं आप इसका प्रिंट आउट निकालो, आप उसे अच्छे से पढ़ो एक एक चीज़ों को, और ये देखो कि हमने कितना टॉपिक पढ़ लिया और कितने हमारे अभी पेंडिंग है, ठीक है। और इससे रिलेटेड ही हम क्या करेंगे, आगे वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। <clears throat> तो ये हमारा यहाँ पे सिलेबस आके ख़त्म हो जाता है। ये लगभग इन्होंने पाँच छः सात आठ पेज में दे रखा है। आप इस पूरे सिलेबस को एक बार रीड आउट करें। उसके बाद प्लान, हाँ, जैसे जो भी होगा, जो स्ट्रेटेजी अगर कोई है, बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी जो रहेगी इस सिलेबस को पूरा करने के लिए, तो वो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगी और वो आपको काफ़ी हेल्पफुल भी रहेगी। तो आप चैनल से कनेक्टेड रहें, जिससे जो भी नोटिफिकेशन आता है वीडियोस डालने के बाद वो आपके पास टाइम से आ जाए। और हम हमारे चैनल पे यही कोशिश कर रहे हैं कि एक बार टीजीटी जो है, टीजीटी और पीजीटी, DSSSB को टारगेट करते हुए, ठीक है, कौन-कौन से एग्ज़ाम है, DSSSB, TGT और पीजीटी, इन दोनों एग्ज़ाम को टारगेट करते हुए हम अच्छे से अच्छे और कंटेंट कैसे दे सकते हैं, कैसे तैयारी को और बूस्ट कर सकते हैं, तो वो चीज़ें एक बार हम प्लान कर रहे हैं। तो आपको आने वाले टाइम में वो वीडियोस आपको ज़रूर मिलेंगी, आप उनको देखें और आपको उससे बेनिफिट मिलेगा श्योर, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें, बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि हमें, हमने तैयारी कर ली अब हम बुक्स को बंद कर रहे हैं, या फिर जो ये सोच रहे हैं कि अभी हमारे पास टाइम नहीं था, अब जो कोविड का जो लॉकडाउन चल रहा है इसमें हमारे पास टाइम भी है, हम पढ़ भी सकते हैं। उसके लिए मैं आपको रेगुलर बेस के ऊपर इस चैनल पे आपको एम सी क्यूज़ भी मिलेंगे जो प्रीवियस एग्ज़ाम में आए हुए हैं, और मैं कोशिश करूँगी कि हम एक अच्छा सा क्रैश कोर्स, कोर्स जो है वो एक बना सकें, जिससे क्या है कि आपको आने वाले एग्ज़ाम में अच्छा हेल्प हो। Thank you for watching. आप अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ताकि ये जो वीडियोज़ हैं वो उन लोगों तक भी पहुंच सके जो चाहते हैं कि उन।